चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है one of the factor of the expression, यानी कि इसका, इसमें से इन चार ऑप्शन में से कोई एक फैक्टर होगा। इसको दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो आप इसमें कोई एडजस्टमेंट लगाइए तब इसे सोल्व कीजिए, या फिर आप इसे ऑप्शन की मदद से सॉल्व कीजिए। यानी कि ये वाली वैल्यू जो, ये जो चार वैल्यू दे रखी है, ये सब इसमें से कोई एक इसका फैक्टर होगा। तो अगर मैं इस वैल्यू को अगर जीरो के बराबर इक्विवेलेंट करूँ तो यहाँ से x की जो वैल्यू आएगी मेरे पास में माइनस का रूट थ्री बाय में फोर आएगी। यहाँ सोल्व करूँगा तो x is equal to मेरे पास कितना आएगा, माइनस का थ्री बाय में फोर आएगा। यहाँ से सोल्व करूँगा तो x is equal to कितना आएगा मेरे पास में आपका थ्री बाय में फोर आएगा। यहाँ से सोल्व करूँगा तो x is equal to क्या होगा मेरे पास में रूट थ्री बाय में आपका का फोर आएगा। ये वैल्यू आएगी। अब इस वैल्यू को अगर मैं इसमें रख लूँगा और अगर इक्वेशन मेरी जीरो हो जाएगी तो वही उस क्वेश्चन का क्या होगा, फैक्टर होगा। तो पहले मैं ऑप्शन डी से स्टार्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ये मेरे पास पॉजिटिव है, ये मेरे पास नेगेटिव है, इसमें मेरे पास में क्या आपका नेगेटिव है, इसमें मेरा पॉजिटिव, तो मैं पॉजिटिव से स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर जब मैं इसकी वैल्यू रखूँगा तो ये फोर इंटू में अंडर रूट थ्री इंटू में ये थ्री बाय में आपका सिक्सटीन हो जाएगा प्लस का फाइव इंटू में अंडर रूट थ्री बाय में फोर ये हो जाएगा, माइनस का टू अंडर रूट में आपका थ्री ये वैल्यू दे रखी है। सोल्व करूंगा तो इसे चार चौक सोलह हो जाएगा, यानी थ्री रूट थ्री बाय में फोर प्लस का फाइव रूट थ्री बाय में फोर माइनस का टू रूट थ्री, ये इसकी वैल्यू है। इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो एट रूट थ्री बाय में फोर माइनस का टू रूट थ्री हो जाएगा आपका। इससे काटेंगे तो ये टू हो जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस होगा तो जीरो हो जाएगा। इसका मतलब है कि ये वाली वैल्यू रखने पर ये इक्वेशन मेरी जीरो के इक्विवेलेंट हो रही है, इसका मतलब ऑप्शन डी ही इस क्वेश्चन का फैक्टर होगा। आइए अब इसे हम लोग दूसरे तरीके से करते हैं। अगर इस तरह से किसी को नहीं करना कि भाई ऑप्शन की मदद से लेंथ ही लग रहा है, चार ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे मुझे, तो यहाँ पर देखिए ये मेरे पास में फाइव एक्स है, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ एट एक्स माइनस का थ्री एक्स, ये लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो इसी को लेके सोल्व करते हैं, तो फोर अंडर रूट में थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में एट एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस का टू अंडर रूट में थ्री, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूँ, इसमें से अगर मैं आपका फोर और एक्स बाहर निकालूं तो मेरे पास में यहाँ रह जाएगा अंडर रूट में थ्री एक्स और प्लस में क्या हो जाएगा आपका टू। यहाँ से अगर मैं माइनस कॉमन निकालूंगा, माइनस कॉमन निकालूंगा, माइनस आपका यहाँ से निकालूंगा माइनस या फिर अंडर थ्री निकालूंगा, माइनस अंडर थ्री निकालूंगा, इस थ्री को मैं लिखता हूँ अंडर रूट थ्री इंटू में अंडर रूट थ्री, क्योंकि मुझे इसकी इक्विवेलेंट करना है। तो यहाँ से जब कॉमन निकालूंगा तो ये मेरे पास में क्या आ जाएगा, आपका एक अंडर रूट थ्री आ जाएगा, एक्स हो जाएगा और ये प्लस में आपका टू बच जाएगा यहाँ पर। ये वाली वैल्यू इस वाली वैल्यू के बराबर हो गया अब, तो फोर एक्स माइनस का अंडर रूट थ्री इसका एक फैक्टर आ गया, under root three x plus का टू इसका दूसरा फैक्टर आ गया। इसमें से जो इक्वेशन में दिखाई दे रही है वो ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है, यानी कि यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।